विपक्ष उस उतना ही हिस्सेदार होता है इस पूरे सिस्टम का जितना कि सत्ता पक्ष होता है। न ज्ञान की कमी है, न अनुभव की कमी है। सभापति के रूप में आप किसी दल से बंधे हुए नहीं रहते। सभापति हैं तो बिना द्वेष, बिना भेदभाव का वहाँ पर आपको न्याय करना है, सबकी बात सुननी।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। एक तरफ जहां बिहार विधानसभा के अध्यक्ष पद से विजय सिन्हा जो कि अध्यक्ष थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वहीं अब बिहार विधान परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह को भी इस्तीफा देना पड़ेगा, क्योंकि आज नामांकन की प्रक्रिया पूरी की जा चुकी है। अब बिहार विधान परिषद के नए सभापति जो हैं वो Devesh Chandra Thakur होंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सहित तेजस्वी यादव जो कि डिप्टी सीएम हैं, राबड़ी देवी, तमाम जितने नेता हैं महागठबंधन के वो पहुंचे थे उनके नामांकन में, जहां की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सभी ने नॉमिनेशन कर दिया है और सिर्फ एक व्यक्ति ने ही नॉमिनेशन किया है, इसलिए Devesh Chandra Thakur का सभापति बनना भी लगभग लगभग तय है। तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा रहे होंगे। ऐसे में Devesh Chandra Thakur से जब हमने एक्सक्लूसिव बातचीत की है, क्या कुछ वो कह रहे हैं जरा सुनिए। एक तरफ जहां बिहार विधानसभा में आज विश्वासमत हासिल करना है, वहीं Devesh Chandra Thakur जो कि पुराने समय से सदस्य हैं बिहार विधान परिषद के, अब इस बार नीतीश कुमार ने इन पर भरोसा किया है। आपका नाम तय हो चुका है बिहार विधान परिषद के सभापति के लिए, कितने पार्टी के प्रति आप आभार पहले तो व्यक्त करेंगे?
पार्टी के प्रति आभार ही आभार है, माननीय नेता के प्रति आभार है और पूरे विधान परिषद के प्रति आभार है। सभी लोगों ने सहयोग करने का वादा दिया है, सभी लोगों ने बधाई दिया है।
नहीं, क्योंकि अब Devesh Chandra Thakur पहले तो सत्ता पक्ष की तरफ से बोला करते थे, जब से आप आए हैं तब से JDU का साथ रहा है, नीतीश कुमार का विश्वास रहा है, लेकिन अब दोनों को साथ लेकर चलना होगा। विपक्ष की भी सुननी होगी, जो पहले साथ थे अब वो साथ नहीं है।
विपक्ष उस उतना ही हिस्सेदार होता है इस पूरे सिस्टम का जितना कि सत्ता पक्ष होता है।
हम्म।
और विपक्ष का जो अपना कर्तव्य है किसी कमी को, किसी खामी को, किसी बात को उजागर करने का, बखूबी करने का उनको मौका दिया जाएगा, इसमें कहीं कोई कमी नहीं होगी।
Devesh Chandra Thakur की जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं, एहसास तो हो रहा है।
जिम्मेदारियां हमेशा रहती है। हम लोग बहुत पुराने सदस्य हैं पार्टी के, आदरणीय नीतीश जी के साथ पिछले पच्चीस साल से हैं, तो जिम्मेदारियां जो भी आएगी उसको तो निभाई जाएगी।
जिम्मेदारी निभाने के लिए तैयार है।
क्यों नहीं तैयार रहेंगे? क्या कमी है? न ज्ञान की कमी है, न अनुभव की कमी है, किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी।
नहीं, लंबा अनुभव रहा है। हम आप तो अक्सर देखते होंगे कि हाँ, पक्ष और विपक्ष में लड़ाइयाँ भी होने लगती हैं। हम इसलिए पूछ रहे हैं कि जो कल तक साथ थे अब वो साथ नहीं है, तो ऐसे में उनको भी साथ लेकर चलना होगा।
देखिए, सभापति के रूप में आप किसी दल से बंधे हुए नहीं रहते हैं। जब आप सभापति हैं तो बिना द्वेष, बिना भेदभाव का वहाँ पर आपको न्याय करना है, सबकी बात सुननी है। और जो भी वहाँ अपनी बात उत्तेजित होकर भी कहते हैं, आखिर क्या कहते हैं, वो अपने क्षेत्र की समस्याओं को उजागर करते हैं। तो अपने वो आए हैं उस क्षेत्र के प्रतिनिधि बनकर उस विधान परिषद में, तो ये काम उनका कर्तव्य है। इसलिए वो गलत करते हैं ऐसा मैं नहीं मानता। कभी-कभी लोग ज़्यादा उत्तेजित हो जाते हैं तो उन्हें संभालना, सत्ता और विपक्ष में सामंजस्य करना, इसमें कहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी।
Devesh Chandra Thakur पार्टी का और नीतीश कुमार का भी आभार व्यक्त कर रहे हैं कि उन्होंने भरोसा
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से बनाया उन्होंने ये, मुझे तो आभार कैसे नहीं करेंगे, पार्टी का कैसे नहीं आभार करेंगे, वो हमेशा रहेगा, आजीवन रहेगा।
जो आप जो दूर तक आपके क्षेत्र के लोग हैं उन तक भी ऐसा मैसेज गया जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी आप जीत जाते हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं।
देखिए, तो Devesh Chandra Thakur हमारे साथ थे। अब नामांकन की प्रक्रिया जो है वो पूरी करा ली जाएगी और क्या कुछ ये कह रहे थे, पक्ष और विपक्ष दोनों को साथ लेकर चलना है, भले ही विपक्ष उत्तेजित हो जाए लेकिन उस परिस्थिति में भी सबको नियंत्रित करके ऐसा माहौल बनाना है कि सदन की गरिमा भी बनी रहे और सब जनता के जो मुद्दे उठाते हैं उसका जवाब भी शत प्रतिशत मिल जाए, ये इनकी पहल रहेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।